विनायक को उसी अपून रूप में पुनह जीवित करना संभव है क्योंकि उसकी व्यक्तित्तों का दोश उसकी मलबुद्धी से उत्पन हुआ था इसलिए यदि उस पे एक नया शीष्च लगाया जाए तो उसे पुनह जीवित करना संभव हो सकता है तब वो शुबता के क्योंकि तब वो आदी शक्ति द्वारा अपने स्वार्थ पूर्थी है तु निर्मित बालक नहीं अभी तो पुरोश्व प्रक्ति से बनाया हुआ एक पुत्र होगा रभू विनायक का वैसा ही मोहक सर कहां से लाएंगे क्योंकि वो तो भस्म हो चुका है विनायक को नया शीर्ष लगना आनेवार है और शीर्ष मेरिया किसी और की इच्छा के नुसार नहीं लगेगा शीर्ष वही लगेगा जिसकी समस्थ अंसार को आवश्यक्ता होगी नंदी देवराजिंद्र के साथ उत्तर दिशा वे प्रस्थान करो सबसे पहले तुम्हें जो भी जीव द होना समभ हो जाएगा विनाश